तोड़ी देर के लिए ऐसे छोड़ देना है कि इतना असरदार है ना अब आया हो तो आप बताना इस कैसे अब सब आपके अपने यूटुब चैनल लाइफ के टेक्निकल लोचा पे बार फिर्स होगता है वाई आज मैं आपको मात्र 20-30 रुपे में जो है यह ट्वालेट क्ल अचा दोंगा सिर्फ 20-30 रुपे में और यह टोइलेट जो है ऐसा क्लीन होगा आप सोच भी नहीं सकते ना कोई उतना हार्पिक काम करेगा ना कोई फिनायल काम करेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दिखाने वालों मैं आपको क्या-क्या चीजे जो है मैं इसमे आप यह गीला चोड़ देना है सिर्फ दोई चीजों का हम यूज़ करने वाले यह इस तरह जो है अब जो इसको भी हमें वेलाल पांच मेंट के लिसी तरह छोड़ देना इस चो दूसरा आइटम अभी तो हमने पानी डाला है पानी डाल दिया पांच मेंट गिला अब यह जो मेरे हाथ में आइट में आप यह समझ गए होंगे किस चीज का जो है मैं यूज करने वाला हूं और यह इतना असरदार है ना अभी आप देख के हैरान हो जाओगे और अभी फिलाल मैं आपको बता दूगा यह आप वैसे समझे होंगे आप यह कोल्डरिंग है और अभी इ अच्छे से लाना है क्योंकि इसके अंदर जो इसका जो प्रेशर है यह देखिए इसको अच्छी तरह से लाने के बाद आप हमें क्या करना है इसमें अगर आपके पास घर पे वोई फिनाईल वगरा है तो थोड़ा बहुत आप इसके साथ मिला सकते हो अधर्वाइस ज्या बहुत असरदार है बस थोड़ा थोड़ा डाल के आपको जो है इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे छोड़े आपको पूरा टॉलेट दिखा हूँगा अभी डाल लेता हूंगा यह तो आपको दिखाता हूं कितना कारा कार है एक ही बार इस टॉलेट क्लीन करोंगे लेकिन बार पास ब्रशे जो आप इसको रगड़ सकते हैं देखिए सीट को थोड़ा रगड़ना तो पड़े गई आप हार्पिक फिनाइल कुछ भी यूज़ करेंगे तो आपको जोड़ा पड़ेगा पर मैं भी इसकी क्लीनिक दिखाऊंगा ना वो देखिए आप हैरान हो जाओ परक्त देख लेड़ा अपने आखों के सामने लाइव अब यह यह देख लीज़े भाई पहले और अब में सामने बिल्कुल लाइव अंतर दिखा रहा हो और फरक नाया हो तो आप बताना अच्छे अच्छे फिनाइल इसके आगे फेल हो जाएंगे इस ट्रिक को आप लोग ज़रू ट्राइए करें कुछ भी पूछना कोमेंट करके पूछे सिर्फ एक या इटम लगना है 20 रुपेगा फिलाल भाई आप देख सकते हैं पहले है कैसा था और अब इसकी क्या आलत है और पहले ज्यादा साफ था या अब ज्यादा साफ है मैं आपको बताया अच्छे अच्छे जो फिनाइल हो फेल हो जाएंगे इस तरह अपने टॉलेट को भाई क्लीन करिए थोड़ा सा ही लगना है ज्यादा नहीं लगेगा जिस चीज क कमेंट करें हमारी रूटुप चैनल को सब्सक्राइब बैल आइकन को दबा दें